Weter company का पहला Project Vietnam में फाइनल हो चुका है दोस्तों, और वहाँ पर एक नहीं तीन Project फाइनल हुए हैं। वहाँ की एक रियल एस्टेट कंपनी है आर बलाक, उसके साथ मिलकर जो weter कंपनी है वहाँ पर ये Project बनाएगी और दुनिया देखेगी कि हवा से बिजली बनेगी। आप और हम सभी वेट कर रहे थे कि पहला Project कहाँ बनेगा, कब स्टार्ट होगा और पहला Project बनने के बाद हमें डिविडेंड कितना मिलेगा। डिविडेंड के बारे में भी बातचीत करेंगे दोस्तों। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि वहां पर जो हमारे सीईओ हैं मिस्टर denis tiaglin जी, उन्होंने काफ़ी विजिट की। विजिट करने के बाद जब सब डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब फाइनल हो गए, उसके बाद उन्होंने वहां पर साइट भी विजिट की है। तो ये आप देख सकते हैं क्लिप में, सबसे पहले जो denis tiaglin जी हैं उन्होंने विजिट किया और वहाँ की वहाँ का जो टीम है वियतनाम की, वो भी दुबई आए, हमारा ऑफिस देखा, इस Project को समझा। और ये जो Project जो फाइनल हुआ है दोस्तों, वो वियतनाम के प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट के सामने फाइनल हुआ है और दुनिया देखेगी कि वियतनाम में weter कंपनी का जो पहला Project बनेगा उसके बाद हवा से बिजली कैसे बनेगी, पॉल्यूशन फ्री बिजली बनेगी। जैसे कि हमने जब आ, मैंने जब ये वीडियो स्टार्ट की थी तो मैं मुझे भी नहीं पता था कि Project कहाँ लगेगा, कब स्टार्ट होगा और कैसे चीज़ें आगे बढ़ेंगी, लेकिन धीरे धीरे weter कंपनी काम कर रही है। तो ये एक रियल और जेन्युइन Project है दोस्तों। तो वीडियो में आप देख सकते हैं वहाँ की वियतनाम की जो टीम है उन्होंने भी दुबई में विजिट किया, इस Project को समझा, सारी चीज़ें समझी। उसके बाद denis tiaglin जी दोबारा गए, वहाँ पर साइट साइट देखी उन्होंने। साइट देखने के बाद अब आप देख सकते हैं वीडियो में फोटोज आप सभी को मिल रहे होंगे कंपनी की तरफ से, ग्रुप में भी हम शेयर करते रहते हैं। हमारी जो weter कंपनी की टीम है, जो आर्किटेक्ट हैं, वो अभी भी वियतनाम में ही हैं और इस Project को आगे बढ़ा रहे हैं। तो दोस्तों ये जो Project है बहुत ही जल्दी वियतनाम में स्टार्ट होने वाला है और एक नहीं तीन Project वहां पर फाइनल हुए हैं। तीन Project weter कंपनी के वियतनाम में लगेंगे और जो पहला Project लगेगा दोस्तों वो वियतनाम की कैपिटल है हनोई। हनोई सिटी में हमारा पहला Project लगेगा। उसके बाद दो Project कहाँ लगेंगे उसके लिए साइट अभी फाइनल नहीं हुई है। पहले Project की साइट साइट जो है फाइनल करने के लिए वहां पर बातचीत चल रही है। जैसे ये Project स्टार्ट होगा हम सभी यहाँ पर इस इस चैनल के ऊपर आपको ज़रूर अपडेट्स मिलेंगी। और मैं weter कंपनी के जो शेयर होल्डर्स हैं सभी को बधाई देना चाहता हूं। आपने और हमने इस कंपनी के ऊपर विश्वास किया, कंपनी अच्छा काम कर रही है और हम सभी चाहते थे कि weter कंपनी का पहला Project बहुत ही जल्दी स्टार्ट हो और कंपनी का जो रोड मैप है उसके हिसाब से कंपनी काम कर रही है। 2023 तक आप देखेंगे कि weter कंपनी का पहला Project बनना स्टार्ट हो जाएगा और बहुत ही जल्दी इसको पूरा किया जाएगा, क्योंकि एक Project बनना बहुत ही जरूरी है दोस्तों। जब तक आप सभी को पता है एरोप्लेन जब बना रहे थे, एरोप्लेन जब तक उड़ाकर नहीं दिखाया गया था तो लोगों ने विश्वास नहीं किया था।
जब पहला प्लेन उड़ा तो आप आज देख सकते हैं कितनी सारी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं और लोगों ने भी विश्वास करना स्टार्ट कर दिया है। और तब वो बताया जा रहा था जब एरोप्लेन का आविष्कार किया जा रहा था, टेस्टिंग चल रही थी कि एक दिन आएगा कि जो इंसान है वो हवा में उड़ेगा। तो बहुत सारे सवाल थे, हवा में कैसे उड़ेगा, कहाँ पर बैठेगा, क्या सब कुछ कैसे होगा, अकेले चलेगा या फिर पायलट जैसे होता है, पायलट किसी ने सुना नहीं था तो पायलट एरोप्लेन को उड़ाएगा, और बहुत सारी चीज़ें थी। और आज आप देख सकते हैं उन सभी सवालों के जवाब मिल चुके हैं। इसी तरह weter Company है, weter Company में हवा से बिजली जब बनेगी, पर यूनिट का कितना खर्चा आएगा, कैसे वो जो रेजिडेंशियल फ्लैट हैं या गवर्नमेंट ऑफिसेज वहाँ पर खुलेंगे, कैसे वो वहाँ तक पहुँचेगी, और ये Project बनने के बाद अगर वहाँ पर किसी भी तरह का डिफेक्ट हुआ तो उसको कैसे ठीक किया जाएगा। तो आम आदमी के जो सवाल हैं दोस्तों वो अभी भी हैं, कुछ सवालों के जवाब हैं, कुछ सवालों के जवाब नहीं है, लेकिन जैसे जैसे Project आगे आगे बढ़ेगा आपको आपके सभी सवालों के जवाब ज़रूर मिलेंगे। और डिविडेंड के बारे में सबसे बड़ा सवाल है कि डिविडेंड कब मिलेगा और कितना मिलेगा। तो दोस्तों ये कंपनी को भी नहीं पता है, हमें भी नहीं पता है कि जो पहला डिविडेंड है वो कितना मिलेगा, ये कंपनी के प्रॉफिट के ऊपर डिपेंड करेगा। अब बहुत सारे लीडर्स ये सवाल कर रहे हैं कि जी Project जब फाइनल हुआ है तो कंपनी को पेमेंट मिल गई होगी तो और डिविडेंड देना चाहिए, ऐसे हमारे लीडर्स सवाल कर रहे हैं मुझसे। तो देखिए दोस्तों ऐसा नहीं है, पहले जब ये Project बनकर रेडी हो जाएगा उसके बाद जब कंपनी के पास फाइनल पेमेंट आएगी, कंपनी डिसाइड करेगी कि डिविडेंड कब देना है और कितना देना है। वो कंपनी को भी अभी नहीं पता है। हमने कंपनी से बातचीत की थी लास्ट मंथ, हमने कंपनी के ऑफिस में विजिट किया था, dubai expo में विजिट किया था, वहाँ पर भी हमारे ये सवाल हुए थे, आईपीओ कब आएगा, डिविडेंड कितना मिलेगा, Project कब स्टार्ट होगा। और दुबई में जो बातचीत चल रही थी, दुबई में जो बातचीत चल रही थी दोस्तों, उसके लिए मैं एक अलग सेपरेट वीडियो बनाऊंगा और वहाँ पर आपको बताऊंगा कि दुबई में जो बातचीत चल रही है वो कितनी आगे बढ़ चुकी है और दुबई में पहला Project क्यों नहीं बना और वियतनाम में पहला Project क्यों बन रहा है, क्योंकि denis tiaglin जी चा, चाहते थे, पर्सनली वो चाहते थे कि पहला Project दुबई में बने, लेकिन कुछ चीज़ें फाइनल नहीं हुई, तो वियतनाम में हमारा पहला Project फाइनल हो चुका है। अब ये जो हमारी टीम है जो वियतनाम में गई हुई है, वो जो denis tiaglin जी साइट्स देख कर आए थे, वहाँ पर उनकी टेस्टिंग चल रही है, ज़मीन को देख रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं दोस्तों, क्योंकि बहुत बड़ा Project बनेगा और जितने भी हमारे आ, आ, ये सिविल इंजीनियर्स होते हैं उन सभी को पता है कि क्या-क्या चीज़ें देखनी पड़ती हैं, क्या गवर्नमेंट से परमिशन लेनी पड़ती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, हवा का प्रेशर देखना पड़ेगा। और ये जो हमारा पहला Project है वो किसी भी तरह से उसमें किसी भी तरह की कमी नहीं रहनी चाहिए, क्योंकि कंपनी भी अपना पहला Project बना रही है, कंपनी को भी बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना है। और जो पहला Project बनाया जा रहा है दोस्तों, आप सभी को पता है जब पहली फर्स्ट टाइम हम कुछ भी काम करते हैं तो बहुत सारी गलती भी होती है, उन गलतियों को भी सुधारा जाता है। और सबसे बड़ा एग्जाम्पल आप वेबसाइट में देख लीजिए, वेबसाइट जब हमारी अभी चेंज हुई थी लेकिन बहुत सारी चीज़ें उसमें और सुधारी जा रही हैं, टेस्टिंग के लिए वो चल रही है। अभी हमारी जो वेबसाइट है वो भी थोड़ा सा स्लो चल रही है। तो इसी तरह से weter project जब बनेगा तो बहुत सारी चीज़ें हैं और पहला प्रोजेक्ट बनने में समय लग सकता है थोड़ा सा, लेकिन पहला प्रोजेक्ट बनने में जो समय लगेगा दूसरा प्रोजेक्ट बनने में उतना समय नहीं लगेगा, ये चीज़ आप भी समझते हैं। अगर कोई मिस्त्री है वो मकान बना रहा है, अगर वो ज़िंदगी में पहला मकान बना रहा है तो उसको भी बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, लेकिन जैसे जैसे उसको एक्सपीरियंस होता जाता है वो आ, मकान ज़्यादा बनाने लगता है तो वो आ, फिर मकान जो है अच्छा भी बनाता है और जल्दी भी बनाता है। उसी तरह से weter कंपनी का ये प्रोजेक्ट है। डिविडेंड के बारे में हमारी बातचीत हुई। आईपीओ आप सभी को पता है, आईपीओ 2030 28 30 के आसपास जो है चांसेस हैं आने के, और कंपनी के जो शेयर का प्राइस है वो वन डॉलर के अप्रोक्सीमेट रह सकता है, मतलब वन डॉलर के आसपास वो रह सकता है, थोड़ा बहुत कम थोड़ा बहुत ज़्यादा। और ये तो शुरुआत है, शुरुआत के बाद जब उस शेयर की वैल्यू बढ़ेगी, जैसे जैसे हमारे लाइसेंस सेल होंगे, जैसे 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 कंट्रीज इस weter project को अपनाएंगी और जितने ज़्यादा लाइसेंसेज सेल होंगे उतने ही ज़्यादा हमें उतना ही ज़्यादा हमें बोनस मिलेगा, या फिर हम कह सकते हैं कि डिविडेंड हमें मिलना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन डिविडेंड के लिए आईपीओ का वेट करने की ज़रूरत नहीं है। कंपनी जो प्रॉफिट है उसमें से जब सभी शेयर होल्डर्स के साथ प्रॉफिट को शेयर करेगी उसको अभी हम बोनस बोलेंगे। जब कंपनी का आईपीओ आ जाएगा, आईपीओ आने के बाद हम इसे डिविडेंड बोलेंगे, उससे पहले हम बोनस बोलेंगे। लेकिन आम भाषा में हम डिविडेंड ही बोलते हैं ताकि सभी लोग समझ में समझ जाएं। लेकिन टेक्निकली जो वर्ड है वो बोनस है। पहले जब तक आईपीओ नहीं आता है तो बोनस मिलेगा और उसके बाद उसको डिविडेंड बोला डिविडेंड बोला जाएगा, क्योंकि एक शेयर के ऊपर हमें कितना डिविडेंड मिल रहा है। तो इस तरह से दोस्तों चीज़ें आगे बढ़ेंगी और ये चलता रहेगा। और अभी हमारी जो टीम है वो वियतनाम में है और उस प्रोजेक्ट को आगे बढ़ा रही है। जैसे ही प्रोजेक्ट स्टार्ट होगा या फिर कोई भी और अपडेट आएगी तो आपको इस चैनल पर जरूर बताया जाएगा। weter कंपनी के शेयर्स जिन्होंने भी परचेज किए हैं उनको दोबारा से बहुत बहुत बधाई, और जिन्होंने परचेज नहीं किए हैं तो वो परचेज कर सकते हैं। और ये एक रियल और जेन्युइन प्रोजेक्ट है। लेकिन हाँ, आप उतना ही पैसा लगाएं जिस पैसे को आप पाँच साल, सात साल, चार साल होल्ड कर सकें, क्योंकि समय लगेगा दोस्तों। ये क्राउड फंडिंग प्रोजेक्ट्स हैं, ये एक स्टार्टअप है। आप स्टार्टअप में पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं और स्टार्टअप धीरे धीरे, ये एक रियल बिजनेस है। स्टार्टअप में धीरे धीरे चीज़ें आगे बढ़ती हैं, लेकिन जब वो स्टार्टअप कंप्लीट हो जाता है, एक बड़ी कंपनी बन जाती है, तो तब आपको बहुत ही अच्छा फ़ायदा मिलता है और बहुत अच्छे रिटर्न्स मिलने स्टार्ट हो जाते हैं। इस तरह से चीज़ें काम करती हैं। तो जो भी आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उसको आप ध्यान से कीजिए और इस हिसाब से कीजिए कि आपको उस पैसे को इन्वेस्ट करने के बाद तीन साल, चार साल, पाँच साल, सात साल तक आप उसको होल्ड कर सकें। जितना ज़्यादा आप उसको होल्ड करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलेगा।
तो दोस्तों ये एक कुछ ज़रूरी अपडेट्स थी weter Company के बारे में। इसी तरह से रेगुलर अपडेट्स और इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो आपको कैसी लगी वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। हमारा पहला Project फाइनल हुआ दोस्तों, तो वीडियो को लाइक तो आप ज़रूर कीजिए और अपनी टीम में इसको शेयर कीजिए और अपने सभी साथियों को बताइए कि हमारा पहला Project फाइनल हो चुका है। वियतनाम की आर बलाक जो कंपनी है उसके साथ मिलकर weter Company अपना पहला Project बना रही है और हम सभी, हमारी सभी लीडर्स की तरफ से हम शुभकामनाएं देते हैं weter Company को, weter Company के CEO mister denis tiaglin जी को, और धन्यवाद भी देते हैं कि इतनी अच्छी टेक्नोलॉजी उन्होंने दी है हमें और पूरे दुनिया को वो एक ऐसी टेक्नोलॉजी दे रहे हैं जो एक रेवोल्यूशन है दोस्तों, क्योंकि पोल्यूशन फ्री बिजली बनेगी, किसी भी तरह का पोल्यूशन इस बिजली बनाने में नहीं होगा weter project में, क्योंकि आप सभी को पता है इसको स्टोर भी नहीं किया जाएगा, बैटरीज में भी हम स्टोर नहीं करेंगे क्योंकि बैटरीज से भी पोल्यूशन होता है। मैंने बहुत सारी वीडियोज़ में आपके साथ ये डिस्कस किया है, क्योंकि जब उसकी लाइफ ख़त्म हो जाती है बैटरी की तो उसके बाद उसको जब हम डिस्ट्रॉय करते हैं तो उससे पोल्यूशन होता है। तो हम एक बिल्कुल पोल्यूशन फ्री बिजली दुनिया को देने वाले हैं, बहुत ही जल्दी दुनिया देखेगी तो इस तरह से चीज़ें काम करेगी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्ते इंडिया।